साथ वे एक समय था जब देश में ऑडिट को एक आशंग का एक भई के साथ देखा जाता था CAG बनाम सरकार यह हमारी व्यवस्ता की एक सामान ने सोच बन गई थी और कभी-कभी तो यह भी हो जाता था कि बाबु लोग ऐसे हैं ऐसा ही देते हैं बाबुओं को लगता था CAG वाले ऐसे ही हैं कि हर चीज में उनको नुस्ख ही नजर आता है हरे कि अपने अपनी बात थी लेकिन आज इस मानसिक्ता को बदला गया है आज आडिट को वेल्यू एडिशन का एहम हिस्सा माना जा रहा है सरकार के कामकाज का आकलन करते समय CAG के पास आउटसाइडर व्यूपॉइंट का एडवेंटिज होता है अब जो कुछ हमें बताते हैं उससे हम सिस्ट्रमेटिक इंप्रूमेंट्स करते हैं उससे हम अपने लिए एक सयोग के तौर पर देखते हैं मुझे लंबे अर्षे तक सरकारों का नेतरुत्व करने का सहुभागी मिला है मैं जब गुजरात में मुख्यमिंत्री था तब भी अपने अधिकारियों से कहता था और आज भी यही कहता हूँ CAG में जो डॉक्यमेंट और डेटा मांगे जाते हैं वो तो आप जुरूर दीजिए अपने काम से जुड़ी दूसरी फाइल्स भी उन्हें दीजिए इससे हमारे लिए और बहतर काम करने का स्कोप तयार होता है हमारा सेल्फ एसेस्मेंट का काम आसान हो जाता है